पहली बात है सेवा, दूसरी बात है शिक्षा और तीसरी बात है साधना। तो सेवा क्या? सेवा जिसको सेवा की ज़रूरत है उसकी सेवा करना, फिर वो परिवार का सदस्य है, समाज का सदस्य है, दलित है और कोई ब्राह्मण है या कुछ भी है, उसका उससे फर्क नहीं पड़ता। आप मानव की सेवा करने वाले हो। तो वीरायतन ने सेवा का व्रत अपनाया। अपने आप में अपने आप में ये बहुत क्रांतिकारी विचार है। आज तक भगवान महावीर के ढाई हजार से ज़्यादा वर्षों के बाद में किसी साधु या साध्वी ने प्रत्यक्ष रूप से सेवा, समाज सेवा नहीं करी। ये उन्होंने गलती करी ऐसा मैं नहीं कह सकता हूं, पर ये चेतना समाज को देने के लिए अगर एक साध्वी उठ के खड़ी होती है कि मैं ये करूंगी, तो बहुत बड़ी बात है। और वीरायतन ने ये व्रत अपनाया, कठिन जगह पे अपनाया। वो दिल्ली बॉम्बे में कर सकती थी, बहुत सारे श्रावक लोग हैं कि भैया ये कर दो, एक दवा खाना खोल दो, एक ये कर दो, तो धनवान जैन है, पैसा दे देते हो जाता। बिहार में जाके, बिहड़ जंगल में, डाकुओं के समाज में जाके ये काम करना साधारण व्यक्ति को नहीं, नहीं ये बन सकता उससे। तो ये सेवा कार्य जो उन्होंने किया, उसके अंदर एक हॉस्पिटल बनाया। आज आपको सुन के आनंद होगा कि वीरायतन का जो आई हॉस्पिटल है, नेत्र ज्योति सेवा मंदिरम, गत पचास वर्षों में एक करोड़ मरीज ट्रीट हुए हैं। एक करोड़। ये शायद दुनिया का सबसे बड़ा रूरल हॉस्पिटल है। इतना बड़ा रूरल आई हॉस्पिटल दुनिया में कहीं नहीं है। और ये करते वक्त सिर्फ डॉक्टरों से नहीं करवाया, स्वयं आगे होके हर मरीज से मिलके, उसको दिलासा दे के, उसको प्रोत्साहन दे के, वहाँ के सफाई का, वहाँ के काम का, लोगों के खान पान का ध्यान रखना स्वयं साध्वियाँ करती है। बहुत बहुत बड़ी बात है ये। हम सब श्रावकों के लिए ये एक प्रोत्साहन है कि आप सिर्फ पैसा दे देते हो, आगे बढ़ो, कुछ करो। दूसरा है शिक्षा।
मैं जो शिक्षा का मतलब समझा हूँ और मुझे जो परंपरा मालूम है वीरायतन की कि शिक्षा यानी क्या, तो वो मूल्यों की शिक्षा, संस्कार शिक्षा। आज हर कोई बोलता है, किसी से भी बात करो, अपने संस्कार खो रहे हैं अभी। अभी आजकल के बच्चे हमारे संस्कारित हैं नहीं। क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है कि कुटुंब अकार्यक्षम हो रहा है। अगर कुटुंब या फैमिली अकार्यक्षम हो रही है, बिखर रही है, पहले तो बड़ी फैमिली होती थी, दादी नानी सब फैमिली में होते थे, कुछ सिखाते थे, उनके पास समय था, उनको प्रेम था। आजकल कौन है? हस्बैंड वाइफ दोनों जॉब करते हैं, बच्चा है वो क्या करेगा? तो ये जो संस्कार है ये भी बच्चों को देना है। इन संस्कारों से वो अच्छा मानव बनेगा, वो अच्छा डॉक्टर बनेगा, अच्छा इंजीनियर बनेगा, ठीक है, अच्छी बात है, अच्छा मानव उसने पहले बनना है। तो ये शिक्षा है। और साधना, साधना यानी क्या? आप इसमें भगवान बुद्ध का उदाहरण लीजिए। भगवान बुद्ध अपना महल छोड़ के पार्श्वनाथ तीर्थंकर के जो फॉलोअर्स थे उनके एक ग्रुप के साथ में दस साल तक इधर उधर भटकते रहे। ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये पाली भाषा में लिखी हुई बुद्ध परंपरा की किताबों में दी हुई है। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो अब्राहम एरापल्ली ने पांच भारतीय इतिहास पे पुस्तकें लिखी है। बीच वाली पुस्तक का नाम है the jewel in the lotus, कि कमल के अंदर जो ज्वेल है वो बुद्ध के बारे में है। और उसमें उसने लिखा है कि इतनी तपस्या, घोर तपस्या उन्होंने की, वो इतने कृश हो गए कि अपने पेट पे हाथ लगाते थे तो उनकी उंगली उनके रीढ़ के हड्डी को टच होती थी। फिर उन्होंने कहा कि ये मुझसे नहीं होगा, मुझे मोक्ष नहीं चाहिए, मुझे दुख निवारण चाहिए। और वो हटे पीछे, मोक्ष मार्ग छोड़ के वो दुख निवारण मार्ग में गए, जिसको उन्होंने मध्य मार्ग कहा। तो क्या हमें मध्य मार्ग पे जाना चाहिए? श्रावकों ने जाना चाहिए, साधुओं ने जाना चाहिए, उनका निर्णय है। साधु अगर मोक्ष मार्ग पे चलना चाहते हैं तो हमें उसे वंदन करना चाहिए, जरूर चले। कि हर धर्म प्रवर्तक सत्य ही कह के गया, पर जो सत्य है वो क्या है, इसके ऊपर सिद्धांत बने। एक सिद्धांत का एक संप्रदाय बना।
अब संप्रदाय टूट रहे हैं। संप्रदाय आज से, मुझे याद है आज से पचास वर्ष पहले, साठ वर्ष पहले, सत्तर साल पहले जब मैं छोटा बच्चा था तो मेरी दादी नानी मुझे ले जाती थी, स्थानक में जाते थे, गुरु महाराज के सामने बैठते थे, कुछ सुनने मिलता था। उस समय संप्रदाय साथ में थे। एक एक मोहल्ला था जिसके अंदर सभी जैन लोग थे, दूसरा एक मोहल्ला था उसके अंदर सभी ब्राह्मण थे। तो वो जो संप्रदाय है वो संप्रदाय आज बिखर गए हैं। कोई कुतुब में रहता है तो कोई आ, साउथ दिल्ली में है, तो कोई कहीं है। बम्बई में आप देखो तो north Bombay to south Bombay ये पचास किलोमीटर का डिस्टेंस है। तो संप्रदाय साथ में रहे नहीं है। तो क्या करना चाहिए? हमें समाज को जोड़ के रखना है तो कैसे रखेंगे? संस्था। तो सत्य, सिद्धांत, संप्रदाय, संस्था। संस्था अपने आप में एक व्यक्ति है, लीगल पर्सन है, पंजीकृत है, रजिस्टर्ड है, उसका अपना एसेट है, रिसोर्सेज है, बजट है, प्रोजेक्ट्स है। जो कार्य करना है वो अगर संप्रदाय अपनी प्रेरणा से कर सके तो बहुत अच्छी बात है, पर अगर संस्था कार्यरत होती है तो संस्था की ताकत बहुत ज़बरदस्त है। हम हिंदुस्तानी लोगों को संस्था का महत्व इतना नहीं समझता है जितना हमें समझना चाहिए। अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान को लड़ाई करके नहीं जीता, एक सेना ने आके भारतीय सेना को नहीं हराया, वो संस्था लेके आए, कंपनी, बैंक, इंश्योरेंस कंपनी, ये सब संस्थाएं हैं। और उन्होंने जिस प्रकार से अपना बिजनेस यहाँ पे चलाया, राजाओं को वश में किया, सेनाओं को वश में किया, इस भूमि पर छा गए वो। संस्था ये एक आधुनिक आविष्कार है जो गत तीन चार सौ वर्षों में प्रगत हुआ है। आज आप देखिए सबसे पावरफुल लोग कौन है दुनिया में? इन्फोसिस, टेस्ला, गूगल, ये क्या है? विचार करते हैं सिर्फ, पर संस्था है। तो संस्था का बहुत बड़ा महत्व है। इसलिए वीरायतन ये एक संस्था है, उसका अपना एक रवैया है, उसके फॉलोअर्स हैं, वो काम करते हैं, उसकी एक डायरेक्शन है, उसके प्रोजेक्ट्स हैं। तो उसके प्रोजेक्ट्स क्या है ये हम एक मिनट समझ लें। हालांकि सभी साध्वियाँ इस सेवा शिक्षा साधना के कार्य में अग्रसर है और समाज के लोगों को प्रोत्साहित करती है। पर ये जो प्रोजेक्ट है, हॉस्पिटल है, स्कूल हैं, दुख निवारण के प्रोजेक्ट है, जिसके बारे में आपने सुना कि जब कच्छ में भूकंप हुआ तो स्वयं ताई महाराज शिला जी, शिलापी जी को लेके कच्छ गई। मैंने बहुत मना किया, मैंने कहा कि महाराज साहब आप क्या करोगे वहाँ जाके, वहाँ तो खाने को भी नहीं है, कुछ जगह नहीं है रहने को, क्यों जा रहे हो आप? तो उन्होंने कहा नहीं मैं जाऊंगी। अगर आज भगवान महावीर होते तो क्या करते? तो वो गई। बाकी इतिहास आपको पता है। तो ये कुछ प्रोजेक्ट्स बने, नेत्र ज्योति सेवा मंदिरम और बिहार, बिहार के अंदर बढ़िया स्कूल्स हैं, सुंदर स्कूल्स हैं। जो भगवान महावीर की जन्मभूमि में स्कूल है लचवाड़ में, वो एरिया जो है वो नक्सल एरिया है, डाकू गुंडे रहते हैं वहाँ। पर इस स्कूल के बारे में उनके मन में आदर है, वो आके साध्वियों के पैर छूते हैं कि माता जी आप हमारे बच्चों को मानव बना रहे हैं, आपको यहाँ कोई हाथ नहीं लगाया। 24 घंटे बिजली है, पानी है, सुरक्षा है। तो ये जो बात हो रही है स्कूल्स के अंदर, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आगे चल के जो प्रोजेक्ट्स है वो ये जो स्कूल है ये कंक्रीट की बिल्डिंग बनी हुई है जिसके अंदर कुछ लोग काम करते हैं, जो पढ़ाते हैं। स्कूल है, मूल्यवर्धक स्कूल है क्या? शायद नहीं। मूल्य उसके अंदर उतना ही आता है जितना साध्वियां उसके अंदर ध्यान दे सकती है। क्या वीरायतन की कुछ साध्वियां मिलके अगर सौ स्कूल बन जावे तो उसमें वो कुछ कर सकती है? बहुत मुश्किल होगा। ताई माँ ने गत दस वर्षों में बहुत प्रयत्न किया कि अलग अलग स्कूल अलग अलग जगह बने, पर यही बात सामने आई कि स्कूल तो बन जाएगा, चार स्कूल ऐसे बने भी है जिनको गति नहीं है। तो अब उन्होंने नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करना निश्चय किया है। तो ये कैसे होगा? तो नई टेक्नोलॉजी के यूज से ऐसा ऐसी बात हुई है जिसके ऊपर हम लोग कार्य कर रहे हैं, वीरायतन कार्यरत है। हिंदुस्तान के अंदर जैन लोगों के हाथ में उन्होंने निर्माण करी हुई, वो चला रहे हैं, ऐसी सैकड़ों स्कूल थे।
मेरे परिवार की स्वयं, जिसका मैं प्रेसिडेंट हूँ, करीबन 26 स्कूल हैं अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में है, जगह जगह पे है, शहर में है, तहसील गांव में है। अगर मेरे पास 26 है तो पूरे हिंदुस्तान भर में 1000 स्कूल होंगी कम से कम। क्या वो जैनी जो ये स्कूल चलाते हैं उनको अगर ताई महाराज ऑफर करती है कि मैं आपके स्कूल को इस प्रकार से सुधार सकती हूँ तो मना करेंगे? प्रोत्साहित होंगे। और क्या करेंगे? तो एक मूल्यवर्धक एक शिक्षा क्रम बन रहा है। जो नॉर्मल शिक्षा क्रम है वो रहेगा। मूल्यवर्धक शिक्षा क्रम में हम स्कूल से कहेंगे कि हमको हफ्ते में एक लेक्चर चाहिए। हम 7 साल से लगा के 13 साल तक 4-5 कक्षा के बच्चों से ही बात करेंगे। जो बच्चा 7 साल से छोटा है वो सिर्फ माँ का सुनता हो, किसी की नहीं सुनता हो। माँ अगर बोलेगी ये खा ले तो खा लेगा, ये मत खा तो नहीं खाएगा, ये पहन ले तो पहन लेगा। 7 साल से 13 साल तक का जो बच्चा है वो सिर्फ टीचर की मानता है और किसी की नहीं मानता। आप कुछ भी कह दो ये गलत है, नहीं नहीं मेरी टीचर बोलती है बराबर है, आपको नहीं समझता। और जो 13-14 साल से बड़ा बच्चा है वो किसी की नहीं सुनता, वो अपने सिर्फ फ्रेंड्स की सुनता है। फिर उनको सिनेमा ये वो सब शौक रहते हैं, मैं आज यहाँ जाऊँगा, ये खाऊँगा, वो करूँगा, मैं इसके साथ कुछ शरारत करूँगा, ऐसा उनका रवैया है। तो ये जो बीच की एक विंडो है जिसमें से आप अंदर घुस सकते हो उस बच्चे के मस्तिष्क में, उसके मन में, वहाँ पे हमें जाना है। तो वो स्कूल्स अगर हमको साल में 30 लेक्चर हर एक कक्षा के देवे तो इसके लेक्चर्स बहुत सुंदर तरीके से तैयार होंगे, ऑडियो विजुअल, इमर्सिव, इंटरैक्टिव। वो हम एक एक्सपर्ट्स की टीम लगा के कर रहे हैं। हम इन स्कूलों से कहेंगे, वहाँ के टीचर्स को बुलाएंगे, उनको ट्रेन करेंगे, वो टीच नहीं करेंगे, वो सुपरवाइज करेंगे। वीरायतन वाईफाई से टीच करेगा। तो ये बहुत बड़ी बात होगी अगर हम कुछ, कुछ सौ स्कूलों तक पहुंच सके और कुछ हज़ार बच्चों तक पहुंच सके। उसमें से 10% बच्चे भी अगर इस विचार को मान लेते हैं, जान लेते हैं, बहुत बड़ी बात है।
तो ये एक प्रोजेक्ट ताई महाराज कर रही है। ताई महाराज स्वयं आपको उनके विचार जो म्यूज़ियम में बनाने जा रहा हूँ उसके बारे में बताएंगी, पर मैं आपको कुछ स्टैटिस्टिक्स दे दूँ। ताई महाराज की इच्छा थी कि एक अच्छा सुंदर जैन विचारों का म्यूज़ियम बने और उन्हें ये पालीताना में बनाना था। हम लोग गए पालीताना, ज़मीन वगैरह भी देख ली, ज़मीन उनको मिल भी गई। पर फिर मेरे ख्याल में ये आया और मैंने ताई महाराज से कहा कि पालीताना में तो सब जो जैन लोग हैं वही यात्रा पे आते हैं, वहाँ सीखने कोई नहीं आता है, और वहाँ जो साधु है वो सीखने के मूड में नहीं है, वो सिखाना चाहते हैं। सीखना तो वो चाहता है जो विद्यार्थी है। अगर आप एक टीचर को सिखाने जाओ तो वो बोलेगा मुझे नहीं सीखना है, मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूँ। तो पालीताना में जमेगा नहीं। फिर पूना के पास में ये करना नक्की हुआ। बॉम्बे पूना के बीच में पचास एकड़ ज़मीन वहाँ पे लेके उसके ऊपर तीन लाख स्क्वायर फुट की बिल्डिंग बन के तैयार है। आठ साल से इसके ऊपर मेरी टीम काम कर रही है। मेरे टीम के चालीस पचास लोगों में करीबन पाँच पीएचडी है। संपूर्ण जैन फिलॉसफी जो है, आज जैन फिलॉसफी कोई किसी को पढ़ाता नहीं है। ना आपको स्कूल कॉलेज में पढ़ने मिलती है, ना आपको स्थानक में मंदिर में पढ़ने मिलती है। क्या है आत्मा, क्या होता है, कर्म क्या है, कषाय क्या है, मोक्ष क्या है, कालचक्र क्या है, युग पुरुष क्या है, काल पुरुष क्या है, किसी को मालूम नहीं है। हाँ, कोई विद्वान है जिनको मालूम है, पर सर्वसाधारण व्यक्ति को मालूम नहीं। तो ये बातें, फिलॉसफी, इतिहास, आपको पता है तमिलनाडु में कितने jain mandir हैं? ताई महाराज के साथ मैं सात छः छः साल हो गए हम तमिलनाडु गए थे, हाँ त्रिची गए थे। तो वहाँ पे जो मराठा महाराजा है तंजावर के, वो आके हमें मिले। आज से बाईस सौ वर्ष पूर्व आचार्य भद्रबाहु और चंद्रगुप्त मौर्य बिहार से दक्षिण में गए थे, तब से वहाँ पे ओरिजिनल जैन फॉलोअर्स बसे हुए हैं। वो आज भी जैन हैं। देखने में लगता है कि कोई सुब्रमण्यम या रामस्वामी होगा, पर नाम अजितनाथ है, नाम महावीर है और jain dharm पालन करते हैं। एक हजार मंदिर तमिलनाडु में एक हजार वर्षों से पुराने हैं।
मालूम नहीं है अपने को। jain dharm इतना फैला हुआ है हिंदुस्तान भर में। तो ये सब बातें भी उसमें बताई जाएगी, क्योंकि हमें हमारी परंपरा का अभिमान होना चाहिए। अभिमान बहुत अच्छी चीज़ है, अहंकार बुरा है, अभिमान अच्छा है। हमें हमारे धर्म का अहंकार नहीं चाहिए, हमें हमारे धर्म का अभिमान चाहिए। और वो निर्माण करने के लिए ये म्यूज़ियम स्थापन हो रहा है। ये शायद एक साल में कंप्लीट होगा।